Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में कंपैरिजन करने वाला दो मोस्ट पॉपुलर लैपटॉप, एक टेक्नो कंपनी की ओर से आने वाला टेक्नो मेगा टी वन, दूसरा लेनोवो कंपनी की ओर से आने वाला Lenovo IdeaPad Slim 3 laptop। दोनों के स्पेसिफिकेशन सेम देखने को मिलता है। आई थ्री का प्रोसेसर, एट जी बी रैम और पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी देखने को मिलेगा। कंपैरिजन में हम देखेंगे किसके अंदर आप रैम एक्सटेंड कर सकते हो, हार्ड डिस्क किसके अंदर एक्सपांड कर सकते हो, डिस्प्ले रेजोल्यूशन किस टाइप की, कैमरे की क्वालिटी किस टाइप की, स्पीकर की क्वालिटी किस टाइप की, वेट किसका कितने अंदर देखने को मिलता है, नंबर ऑफ यूएसबी पोर्ट्स कितना दिया गया है, कीबोर्ड के अंदर बैकलाइट किसके अंदर देखने को मिल जाता है, कैमरे के अंदर प्राइवेसी शटर है भी कि नहीं, चार्जिंग टाइम कितना लेता है, फास्ट चार्जिंग किसके अंदर सपोर्ट है, बैटरी लाइफ कितनी दी गई है, ग्राफिक कार्ड कौन सा यूज किया गया और कौन सा वाला बाय करना चाहिए, किसके अंदर आईपीएस पैनल या वीए पैनल है, वो सारी चीज। तो आप भी सोचो कि अच्छा सा लैपटॉप बाय करने के लिए आपका बजट अराउंड नाइनटीन थाउजेंड रुपीज के करीब है, तो टेक्नो वाला आपको देखने को मिल जाएगा nineteen thousand nine hundred ninety rupees का। अमेजन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सी एम यू को twenty four twenty five thousand का सेल करा, जो Best Seller रहेगा उसकी प्रोडक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वही Lenovo IdeaPad Slim आपको ट्वेंटी एट थाउजेंड फोर हंड्रेड का देखने को मिल जाता है। अमेजन पे इसके भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और ये वीडियो आप टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री या फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में देख रहे हो, सिक्स सिक्स मंथ में इस टाइप के लैपटॉप अपडेट होते रहते हैं। अभी थर्टीन जनरेशन में भी अवेलेबल है, sixteen G B RAM, thirty two G B RAM, one T B S S D में भी अवेलेबल है। सभी के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। तो सबसे पहले बॉडी क्वालिटी की बात करें तो टेक्नो वाला आपको कंप्लीट मेटेलिक बॉडी देखने को मिलता है। वही लेनोवो वाला एबीएस प्लास्टिक की बॉडी यूज की गई, जो कि काफी प्रीमियम क्वालिटी की है। विड्थ की बात करें तो टेक्नो वाला वन पॉइंट फोर सेंटीमीटर का, वही लेनोवो वाला वन पॉइंट सेवन सेंटीमीटर के करीब है। तो टेक्नो वाला थोड़ा सा आपको स्लिम देखने को मिलेगा। वेट की बात करें टेक्नो वाला वन पॉइंट फाइव सिक्स के जी का, वही लेनोवो वाला वन पॉइंट सिक्स थ्री के जी का है। तो ऊपर के पैनल पर टेक्नो की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी, वही लेनोवो पे लेनोवो की ब्रांडिंग राइट हैंड साइड में दी गई है। नीचे के साइड से टेक्नो वाला कुछ इस टाइप का डिजाइन बना है, वो ग्रिप भी दिया गया है। वहीं लेनोवो वाला कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है और नीचे भी ग्रिप देखने को मिल जाता है। पोर्ट्स की बात करें टेक्नो वाले के अंदर लेफ्ट हैंड साइड में एक सेफ्टी लॉक दिया गया है, टाइप सी चार्जिंग सपोर्ट है, H D M I one point four है, three point one U S B है, टाइप सी फुल फीचर का पोर्ट दिया गया है। वही राइट हैंड साइड में हेडफोन जैक 3.5 सपोर्ट है, दो यूएसबी दी गई 3.0 और एक कार्ड रीडर है और एक रीडर का ऑप्शन है। नो वाले के लेफ्ट हैंड साइड में पोर्ट की बात करें, पावर का पोर्ट दिया गया, यूएसबी पोर्ट दिया गया, एचडीएमआई पोर्ट दिया गया, एक सी टाइप और 3.5 जैक देखने को मिल जाता है। राइट हैंड साइड में एक यूएसबी देखने को मिलता है और कार्ड रीडर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। लेनोवो वाले के अंदर यूएसबी भी आपको 3.1 के सपोर्ट देखने को मिलेगा। अब डिस्प्ले की बात करें तो टेक्नो वाले के अंदर आपको 15.6 इंच का डिस्प्ले दिया गया है, जो कि फुल एच डी रेजोल्यूशन का डिस्प्ले दिया गया है। वही लेनोवो वाले के अंदर भी आपको फुल एच डी का डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जो nineteen twenty into ten eighty P resolution का। दोनों के डिस्प्ले के बेजल काफी ज्यादा पतले और आज के टाइम पे जितने भी लैपटॉप आ रहे हैं सभी के डिस्प्ले के बेजल काफी ज्यादा पतले ओवरऑल देखने को मिल जा रहे हैं। ऊपर के साइड में कैमरा दिया गया है, दोनों कैमरे के अंदर आपको प्राइवेसी शटर ऑप्शन देखने को मिल जाता है। दोनों लैपटॉप के अंदर डुअल माइक्रोफोन देखने को मिलता है विद नॉइस कैंसिलेशन। कीबोर्ड्स की बात करें दोनों के अंदर आपको फुल साइज के कीबोर्ड देखने को मिल जाते हैं, नंबर के की आपका सेपरेटली देखने को मिलेगा। पावर बटन की बात करें तो ऊपर के साइड में राइट कॉर्नर में पावर बटन दिया गया है। टेक्नो वाले के अंदर आपको पावर बटन के अंदर फिंगरप्रिंट बटन भी देखने को मिल जाता है। वही लेनोवो वाला के अंदर ओनली पावर बटन है, इसके अंदर कोई भी फिंगरप्रिंट सपोर्ट नहीं है।
टेक्नो वाले कीबोर्ड के अंदर आपको देखने को मिलेगा बैकलाइट का ऑप्शन, वही लेनोवो वाले के अंदर आपके के अंदर आपको कोई भी कीबोर्ड के अंदर बैकलाइट का ऑप्शन नहीं दिया गया, तो कीबोर्ड के अंदर कोई भी लाइट नहीं है लेनोवो वाले के अंदर। माउस ट्रैकपैड की बात करें ऑलमोस्ट दोनों का माउस ट्रैकपैड सेम साइज देखने को मिलता है। स्मूथनेस की बात करें ऑलमोस्ट पूरे की पूरी सेम टू सेम है। और मैं आपको एक और टिप्स देना चाहता हूँ, आप लैपटॉप बाय करो साथ में कीबोर्ड और माउस भी बाय कर लीजिए। जैसे कि आप बहुत ज़्यादा टाइपिंग वगैरह करते हो, वीडियो एडिटिंग वगैरह करते हो, तो वारंटी खत्म होने के बाद में आपके लैपटॉप के कीबोर्ड में या माउस ट्रैकपैड पे कोई भी इशू आता है तो इसे ठीक करने जाओगे तो चार पाँच हज़ार का खर्चा आ जाएगा। वही आप सेपरेटली कोई भी माउस या फिर कीबोर्ड ले लोगे गेमिंग वाला नॉर्मल वाला जो कि हज़ार डेढ़ हज़ार रुपये में आता है, तो इसके अंदर ज़्यादा टाइपिंग वगैरह करते हो तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम आएगा तो आराम से ठीक भी हो जाएगा, या फिर आप नया बाय भी कर सकते हो, वो भी सस्ता पड़ता है। और इसमें आपका लैपटॉप का जो कि कीबोर्ड और माउस न्यू का न्यू रहता है, तो फ्यूचर में आप रीसेल भी करो तीन साल बाद में, चार साल बाद में लैपटॉप को, तो आपको रिटर्न में एक अच्छा वैल्यू मिल जाता है, जो कि आपका लैपटॉप इतना गंदा भी नहीं रहता है। और आपके लैपटॉप के कीबोर्ड पे जो भी नंबर्स है, वर्ड्स है, वो सारे के सारे न्यू के न्यू रहते हैं, मिटे भी नहीं रहते हैं। तो ये तो हो गया कंप्लीट बॉडी, बिल्ड क्वालिटी और पोर्ट के बारे में। अब बात कर लेते हैं स्पेसिफिकेशन और टेक के बारे में। तो जैसे कि टेक्नो वाले के अंदर आपको i3 eleven जनरेशन देखने को मिलता है, एट जी बी रैम और पाँच सौ बारह जी बी रैम और पाँच सौ बारह G B S S D. वही लेनोवो वाले के अंदर i3 twelve generation, eight G B RAM और पाँच सौ बारह G B S S D देखने को मिल जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो दोनों के अंदर आपको Windows eleven free of cost install देखने को मिलेगा। वही लेनोवो वाले के अंदर आपको ऑफिस 2021 जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। टेक्नो वाले के अंदर आपको वन मंथ का फ्री ऑफ कॉस्ट ऑफिस देखने को मिलेगा। रैम अपग्रेड की बात करें तो टेक्नो वाला आप एट जी बी वाला लोगे तो इसके अंदर eight G B maximum RAM upgrade देखने को मिलेगा। वही सिक्सटीन जी बी वाला लोगे तो इसके अंदर आप sixteen G B maximum upgrade RAM देखने को मिलेगा। वही लेनोवो वाले के अंदर आप एट जी बी का लेते हो तो इसके अंदर आप सिक्सटीन जी बी तक रैम अपग्रेड कर सकते हो। और आप रैम को अपग्रेड कर रहे हो विद इन सिक्स मंथ में जब तक आपका वारंटी में, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप कोई भी लेनोवो के सर्विस सेंटर में जाके ही अपग्रेड करना, कोई भी लोकल स्टोर में जाके मत करना। एक बार आपने लैपटॉप को ओपन कर लिया वारंटी पीरियड के अंदर ही तो आपकी वारंटी खत्म हो जाती है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना रहेगा। दोनों के अंदर आपको पाँच सौ बारह जी बी के SSD देखने को मिल जाती है। दोनों के अंदर कोई भी हार्ड डिस्क का स्पेस सेपरेटली नहीं दिया गया है, तो आपका एक्सटर्नल हार्ड डिस्क यूज़ करना पड़ेगा जो कि यूएसबी के थ्रू कनेक्ट करके इनके साथ यूज़ करना चाहते हो डेटा स्टोर करने के लिए। ग्राफिक कार्ड की बात करें तो टेक्नो वाले के अंदर आपको इंटेल सीरीज एक्सिस का ग्राफिक कार्ड यूज़ किया, के अंदर आपको इंटीग्रेटेड इंटेल UHD का ग्राफिक कार्ड देखने को मिलता है। अब चार्जिंग की बात करें तो टेक्नो वाले के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलेगा सेवेंटी वोट का, वो भी सी टाइप चार्जिंग सपोर्ट दिया गया है, तो फोर्टी फाइव मिनट में कंप्लीट आपका फुल चार्ज हो जाता है। वहीं लेनोवो वाले के अंदर आपको फोर्टी टू वोट का चार्जर देखने को मिलता है, तो फोर्टी फाइव मिनट से डेढ़ घंटे में आपका कंप्लीट लैपटॉप ये चार्ज हो जाता है। इसके अंदर आपको सी टाइप चार्जिंग नहीं, नॉर्मल चार्जिंग देखने को मिलता है। बैटरी लाइफ की बात करें तो टेक्नो वाले ने मेंशन किया हुआ है सेवनटीन आवर का बैटरी लाइफ, पर इसके अंदर आपको फोर्टीन से लेकर थर्टीन आवर तक का बैटरी लाइफ देखने को मिलेगा। वहीं लेनोवो वालों ने सेवन आवर का बैटरी लाइफ मेंशन किया हुआ, पर इसके अंदर आपको फाइव से सिक्स आवर का बैटरी लाइफ देखने को मिलता है। तो जितना मेंशन रहता है इतना नहीं रहता, पर टेक्नो वाले के अंदर काफी ज्यादा बेहतर बैटरी लाइफ है एज कंपेयर टू लेनोवो वाले से। सो ऑलमोस्ट दोनों लैपटॉप के बारे में मैंने डिटेल में सारी चीजें बता दी। अब लास्ट क्वेश्चन आता है दोनों में से कौन सा वाला बाय करना चाहिए। तो मेरे हिसाब से आपका बजट कम है तो टेक्नो वाला काफी स्लिम डिजाइन लेटेस्ट लैपटॉप देखने को मिल जाता है और काफी अच्छे पोर्ट्स भी दिए गए, लुक में भी काफी बेहतरीन है और अच्छे स्पेक के साथ में ये प्राइस में आता है।
और चार्जिंग भी फास्ट देखने को मिलता है। तो वो केस पे आप बेझिझक टेक्नो वाले की ओर जा सकते हो। वही आपको एक ब्रांड चाहिए, लेनोवो काफ़ी नामचीन ब्रांड है, साथ में आपको रैम वगैरह भी अपग्रेड करना है फ्यूचर में और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस भी चाहिए, तो वो केस पे आप लेनोवो वाले की ओर जा सकते हो। तो टेक्नो वाला आपको देखने को मिलता है nineteen thousand nine hundred ninety rupees का। अमेजन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सी में कोई twenty five thousand thirty thousand का सेल कर रहा है, जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वही लेनोवो वाला twenty eight thousand four hundred rupees का अमेजन पे, इसके भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सी में कोई thirty five thousand forty thousand का सेल कर रहा है, जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और इसे हाई स्पेक में भी अवेलेबल है, जैसे i five twelve generation, thirteen generation, sixty G B RAM, one T B S S D, इन सभी की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना, वो बजट में रहेगा तो वो भी आप बाय कर सकते हो। तो आप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, इसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this.